अस्सलाम स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना नेक्स्ट लेक्चर कंप्यूटेशन फिज़िक्स का और आज हमारा जो है वो लेक्चर नंबर फाइव है बेसिकली हमारे पास। इसमें जो हमने कंटेंट्स देखने हैं वो हमारे पास कुछ इस तरह से आज हम देखेंगे वेरिएबल्स को डिक्लेयर करने के कुछ रूल्स, उसके बाद देखेंगे कुछ इसके सैम्पल प्रोग्राम्स, फिर कॉन्स्टेंट्स देखेंगे और उनकी टाइप्स देखेंगे, टाइप्स ऑफ कॉन्स्टेंट्स को डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद कुछ मज़ीद सैम्पल प्रोग्राम्स आज हम क्रिएट करके देखेंगे। हाँ जी, सबसे पहले हम देख लेते हैं rules for declaring variables. Basically variables क्या होते हैं, हमने लास्ट लेक्चर में इसको डिस्कस किया थोड़ा थोड़ा सा और आज हम इसको थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं। बेसिकली वेरिएबल्स आपके पास क्या थे, आपके कंप्यूटर मेमोरी में जो आप स्पेस इस्तेमाल करते हैं अपने प्रोग्राम के डाटा को स्टोर करने के लिए या कुछ कंप्यूटेशनल रिजल्ट्स को स्टोर करने के लिए, तो वो जो आप स्पेस यूज़ करते हैं उसको अपने मर्ज़ी के नाम से आप डिफ़ाइन करते हैं और throughout the program execution, जब तक आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता रहता है आप उनको स्पेस को उस नाम से जो है वो यूज़ कर सकते हैं और उसकी स्पेस में जो भी आपका डाटा या वैल्यू स्टोर्ड है आप उनको एक्सेस कर सकते हैं और डिफरेंट कैलकुलेशंस में इस्तेमाल करते हैं। तो वो बेसिकली आपके वेरिएबल्स कहलाते हैं। और वेरिएबल्स की हमने डिफरेंट टाइप्स देखी थी कि आपके पास जो है जो डाटा टाइप्स थी उनकी वो आपके पास डिफरेंट थी कि अगर आपको नंबर स्टोर करने हैं तो आप इंटीजर डाटा टाइप बना सकते हैं, अगर आपको पॉइंट्स में जो है वो डेसिमल पॉइंट्स में स्टोर करना डाटा तो आपके पास फ्लोट डाटा टाइप थी। इस तरह से अगर आपको सिंगल अल्फ़ाबेट्स इस्तेमाल करने हैं कुछ भी स्टोर करने के लिए अल्फ़ाबेटिकली तो वो करेक्टर डाटा टाइप थी, और अगर आपके पास मल्टीपल अल्फ़ाबेट्स हैं, काफ़ी सारे अल्फ़ाबेट्स इकट्ठे इस्तेमाल करने हैं तो आपके पास स्ट्रिंग डाटा टाइप जो है वो टाइप के वेरिएबल्स थे। तो आज हम देख रहे हैं कि बेसिकली वेरिएबल्स के नाम डिसाइड करते हुए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है नेम, जब तक आपके पास नेम डिसाइडेड नहीं होगा आप अपनी मेमोरी को एक्सेस नहीं कर सकते प्रॉपरली। तो उसके लिए हमारे पास डिफरेंट रूल्स हैं जो हमने इसमें देखने हैं। सबसे पहले हमारे पास रूल है कि आपके पास जो भी वेरिएबल होगा वो बेसिकली आपके पास जो है वो लेटर्स और नंबर्स या अंडरस्कोर की शेप में आपके पास वेरिएबल नेम हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है कि आपके पास जो भी आप वेरिएबल का नेम क्रिएट करने जा रहे हैं उसको आप जब स्टार्ट करें नेम को लिखने का तो पहला लेटर आपका अल्फ़ाबेट हो सकता है या अंडरस्कोर हो सकता है। इसी तरह से ब्लैंक स्पेसेस अलाउड नहीं होंगी, यानी आप उसमें स्पेस नहीं दे सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है कि आप लेटर जो है वो कैपिटल भी इस्तेमाल कर सकते हैं और स्मॉल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी तरह से जो कुछ आपके रिजर्व वर्ड्स हैं या स्पेशल सिंबल्स हैं वो आप इस्तेमाल नहीं करते, इसके अंदर वो अलाउड नहीं होते आपके। सेम इसी तरह से जब आप वेरिएबल नेम क्रिएट करने जा रहे हैं तो आपका जो नेम होगा उसके जो टोटल लेटर्स होंगे वो अगर काउंट करें तो वो थर्टी वन करेक्टर से ज़्यादा लंबे या ज़्यादा एक्सीड नहीं करने चाहिए। और लास्ट हमारे पास है कि जब आप वेरिएबल एक बना लेते हैं, एक दफ़ा डिक्लेयर कर लेते हैं उसको, यानी एक नाम आपने डिसाइड कर लिया एक वेरिएबल का कि आपने उसका नाम क्या रखना है, उसमें किस किस्म का डाटा स्टोर करना है, तो वही नेम सेम वही स्पेसिफिकेशंस आप दोबारा अपने प्रोग्राम में किसी और वेरिएबल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ये आपके वेरिएबल्स के नेम्स के कुछ रूल्स हैं। और अगर हम एग्जांपल्स देखें तो आपके पास कुछ एग्जांपल्स मौजूद हैं। जैसे मैंने सबसे पहले एग्जांपल दी हुई कि रोल नंबर हो सकता है आपके पास पहला, यानी ये रूल हमारे पास कि आप उसको एग्जांपल में रोल नंबर, अब इसमें अगर आप देखें तो आपको लेटर्स ही नज़र आ रहे हैं, आपको अल्फ़ाबेट्स इसमें नज़र आ रहे हैं, नंबर्स नज़र नहीं आ रहे, और इसमें ब्लैंक स्पेसेस भी नहीं है, ये प्रॉपरली नेम है और ये वैलिड नेम है। लेटर इसमें कैपिटल भी हो सकते हैं और स्मॉल भी हो सकते हैं। इसी तरह से स्टूडेंट नेम है, उसमें अगर आप देखें तो मैंने स्टूडेंट और नेम में गैप दिया हुआ, तो ये गलत है, ये आपका नेम जो है ये गलत होगा, इसमें ऑटोमेटिक आपका जो कंपाइलर है वो एरर जनरेट करेगा। लेकिन अगर नीचे आप देखें तो मैंने उसमें अंडरस्कोर का इस्तेमाल किया है जिससे गैप आपका जो है वो कवर हो गया, तो ये आपका वैलिड जो है वेरिएबल नेम है। इस तरह से नीचे अगर देखें स्टूडेंट अंडरस्कोर वन, ये भी वैलिड नेम है क्योंकि इसमें नंबर भी हैं लेकिन नंबर स्टार्ट में नहीं है, ये बिल्कुल वैलिड है। ये भी वैलिड है आपके पास स्टूडेंट टू, इसमें बेशक आपने अंडरस्कोर नहीं दिया लेकिन आपने स्पेस भी नहीं दी, तो ये भी आपके पास एक वैलिड है। लास्ट में अगर आप देखें तो थ्री स्टूडेंट अगर आप देखें तो ये गलत आपका नेम हो जाएगा क्योंकि इसमें आपके पास जो है वो थ्री स्टार्ट में लिखा है और हमने ये देखा था कि रूल में कि आपके पास जो नंबर्स हैं वो इस्तेमाल हो सकते हैं लेकिन स्टार्ट में इस्तेमाल आप नहीं करेंगे, आप इसको लास्ट में यूज़ कर सकते हैं। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब हम एक प्रोग्राम बनाने जा रहे हैं जिसमें आपने थ्री सब्जेक्ट्स के मार्क्स जो हैं वो आ, किसी भी स्टूडेंट से आपने लेने हैं प्रोग्राम में और फिर उसकी आपने एवरेज जो है वो कैलकुलेट करके स्क्रीन पर डिस्प्ले करवानी है। तो लास्ट में आ, जो आपके लेक्चर्स थे उनमें कुछ मैंने आपको स्टेप्स बताए थे कि प्रोग्राम आप कैसे बनाते हैं। आज इसको हम प्रैक्टिकली बनाने की जो है वो एक जो है वो प्रैक्टिस कंप्लीट करेंगे अपनी कि हमने कैसे बनाना है। तो आपने याद रखना है कि हमें कितने वेरिएबल्स चाहिए। ज़ाहिर सी बात है अगर हमें तीन सब्जेक्ट्स के मार्क्स स्टोर करने हैं तो थ्री डिफरेंट हमें जो है वो उसके लिए वेरिएबल्स चाहिए होंगे और जब हम उनकी एवरेज कैलकुलेट करेंगे तो उसके लिए हमें एक अलहदा से वेरिएबल भी चाहिए होगा। तो टोटल हमारे पास फोर वेरिएबल्स होने चाहिए। तो हम स्टार्ट कर लेते हैं डेव सी को। जब आप ओपन करेंगे डेव सी तो देखिए आपके पास इस किस्म की विंडो सामने आएगी। आप सेम उसी तरह से फाइल में जाकर और सोर्स न्यू में जाकर सोर्स फाइल ओपन कर लेते हैं या डायरेक्ट अगर चाहें तो जैसे मैं कंट्रोल एन प्रेस कर रही हूँ तो आपकी फ़ाइल क्रिएट हो जाएगी। आपने स्टार्ट करना है जैसे कि हम स्टार्ट कर चुके हैं और इसमें आपने कोशिश करनी है कि स्पेलिंग्स का आपने ख्याल रखना है क्योंकि स्पेलिंग्स की मिस्टेक आपकी जो है वो इसमें आ जाती है, आपके जो सिंटैक्स एरर्स हैं बेसिकली वो बन जाते हैं। जी हम लिख रहे हैं using name space S T D semicolon लगाएंगे इसमें। उसके बाद इंट मेन, ये आपका मेन फंक्शन है। आपको याद है कि हम मेन फंक्शन क्यों यूज़ करते हैं, ताकि हम कंपाइलर को स्टार्टिंग पॉइंट बताते हैं कि कहाँ से उसने एग्जीक्यूशन स्टार्ट करनी है। उसके बाद आपकी body of the program start होगा। अब बेसिकली मुझे क्योंकि स्टूडेंट से थ्री सब्जेक्ट्स में मार्क्स लेने हैं तो मुझे थ्री वेरिएबल्स चाहिए होंगे ताकि मैं उनमें मार्क्स को स्टोर करवा सकूँ उन वेरिएबल्स में। और उसके बाद मुझे चौथा वेरिएबल भी चाहिए होगा जिसमें मैं एवरेज कैलकुलेट करूँगी, क्योंकि नंबर्स हम स्टोर करने जा रहे हैं, मार्क्स आपके नंबर्स होते हैं। तो डाटा टाइप हमारे पास होगी इंट। उसके बाद मैंने उसी तरह से नाम रख रही हूँ, जैसे मार्क्स वन रख दिया, कॉमा मार्क्स टू रख लेते हैं, उसके बाद मार्क्स थ्री रख लेते हैं, या आपके पास थ्री डिफरेंट वेरिएबल्स जो हैं वो क्रिएट हो चुके हैं। अच्छा, अगर आप चाहें तो साथ ही इसके आप एवरेज के नाम से भी वेरिएबल बना सकते हैं। अगर आप देखें तो मैंने फोर वेरिएबल्स बनाए हैं, कॉमर्स लगाकर मैंने उनको सेपरेट किया, जिससे ये कि सबके सब जो है नेम्स जो हैं वो वेरिएबल्स के डिसाइडेड हो जाएंगे और साथ ही साथ उनकी डाटा टाइप जो वो इंटीजर हो जाएगी। और इसमें अगर आप देखें तो मैंने नंबर्स भी इस्तेमाल किए हैं, लेकिन मैंने स्पेस नहीं दी है, मैंने उसमें नंबर्स को स्टार्ट में यूज़ नहीं किया, यानी ये वैलिड आपके पास नेम्स बन जाएंगे।
हाँ जी, अब वेरिएबल्स बन गए हैं, लेकिन ये वेरिएबल जो हमने बनाए हैं ये बेसिकली आपका वेरिएबल डिक्लेरेशन का प्रोसेस है, लेकिन ये इनकम्प्लीट है। क्यों? क्योंकि इसमें अभी तक आपके पास कोई भी डाटा मौजूद नहीं है। और डाटा हमने किससे लेना है? ऑब्वियसली स्टूडेंट से लेना है। तो जब आप स्टूडेंट्स इंटरेक्शन करने जा रहे हैं तो आपको सी आउट स्टेटमेंट का इस्तेमाल करना होगा। सी आउट बेसिकली आपकी स्क्रीन पर मैसेज या रिजल्ट्स को डिस्प्ले करने के लिए इस्तेमाल होती है। तो अभी मुझे इसकी ज़रूरत पड़ रही है ताकि मैं स्टूडेंट से मार्क्स ले सकूं। तो देखिए मैं पहले एक मैसेज क्रिएट कर रही हूँ, enter marks of first subject. अच्छा, ये आपके पास मैसेज है और मैसेज के अंदर आप किसी तरह से भी जो है वो लिख सकते हैं, उसमें कोई रूल नहीं है क्योंकि message as it is screen पर जाता है। जब ये स्क्रीन पे मैसेज आएगा, ऑब्वियसली आपका जो स्टूडेंट है वो कोई ना कोई नंबर एंटर करेगा, तो वो नंबर्स मुझे फ़ौरन किस में चाहिए? मार्क्स वन जो वेरिएबल है उसमें होने चाहिए। तो मैंने सी इन लिख दिया। सी इन क्या करेगा, जो स्क्रीन से यूज़र डाटा एंटर करवाएगा वो इस वो वेरिएबल मार्क्स वन में एंटर यानी स्टोर करवा लेगा। सेम इसी तरह से मैं नेक्स्ट लिख रही हूँ, enter marks of second subject, और लास्ट में सेमीकॉलन भी लगा रही हूँ। अब जब ये मैसेज नज़र आएगा तो ऑब्वियसली वो रेडी हो जाएगा सेकंड मार्क्स जो नंबर्स हैं आपके सब्जेक्ट के वो एंटर करने के लिए, तो हमने फ़ौरन से वेरिएबल का नाम सी इन में दे दिया है। सी आउट फिर बता रही हूँ, स्क्रीन पे आपकी कोई भी वैल्यू कोई भी मैसेज डिस्प्ले करने के लिए होता है, और सी इन आपकी वैल्यूज़ को इनपुट करने के लिए इस्तेमाल होता है, और वो इनपुट किस में होते हैं? वेरिएबल्स में। इसी तरह से हम नेक्स्ट लिखेंगे, enter marks of third subject, और उसके बाद हम सी इन दे देंगे दोबारा से, जिसमें आपके पास मार्क्स आ जाएंगे। थर्ड आपका जो वेरिएबल है मार्क्स थ्री, नाम आपने याद रखने हैं, जो वेरिएबल्स ऊपर बनाए हैं आपने एज it is उनके नेम इस्तेमाल करने हैं। अब आपके पास तीनों सब्जेक्ट्स के मार्क्स आ जाएंगे। अब हमारा अगला स्टेप सब जो आपका स्टेप है वो ये है कि आपने इनको कैलकुलेट करना है। अच्छा, अब एवरेज का फार्मूला क्या होता है? एवरेज का बेसिकली फार्मूला आप सबको पता ही होगा कि सबसे पहले आपके पास जितने भी नंबर्स होते हैं, वैल्यूज़ होती हैं, उन सबको आप प्लस करते हैं और फिर उसको डिवाइड करते हैं टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज़ पर। तो देखिए मैं यहाँ सबसे पहले आपके पास जो वेरिएबल्स हैं जैसे मार्क्स वन, उसको मैं प्लस करूँगी मार्क्स टू के साथ, फिर उसको प्लस करूँगी मार्क्स थ्री के साथ। तो ये पहले हमने इन तीनों को प्लस कर लिया। अब हमने वेरिएबल्स के नाम लिखे हैं तो डायरेक्टली जो कंपाइलर है वो वेरिएबल्स के पीछे उनकी वैल्यूज़ को उठाएगा और उनको प्लस कर लेगा। अच्छा, प्लस करने के बाद अब मुझे डिवाइड करना है, टोटल कितने सब्जेक्ट्स हैं? थ्री हैं, तो it means total number of आपके सब्जेक्ट थ्री होंगे, थ्री पे हम डिवाइड करेंगे।
और स्टेटमेंट के एंड पे सेमीकॉलन आप ला, लाजमी लगाना है। तो ये आपका जो है कैलकुलेशन हो गई। अब कैलकुलेशन के बाद अब मुझे सिर्फ कैलकुलेशन तक नहीं रहना, मुझे इस कैलकुलेशन को, इस रिजल्ट को स्क्रीन पे दिखाना भी है। ऑब्वियसली दिखाने के लिए दोबारा मैं सी आउट की स्टेटमेंट का इस्तेमाल करूँगी। तो सी आउट और हम इसको लिखने के बाद यहाँ पे हम दे देंगे the result. अच्छा, अब फिर मैसेज है तो आप जो जैसी शक्ल में चाहें आप दे सकते हैं। तो आप रिज़ल्ट लिख सकते हैं, एवरेज लिख सकते हैं। तो अगर सपोज़ मैं यहाँ पे एवरेज लिख लेती हूँ ऑफ मार्क्स, आप जैसे मर्ज़ी चाहें मैसेज बना सकते हैं। ये मैसेज है, लेकिन अब ये जो मैसेज है ना इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर जितना हिस्सा ये एज it screen पे जाएगा, लेकिन मुझे इसके साथ साथ जो वेरिएबल एवरेज है उसका डाटा या उसकी वैल्यू भी डिस्प्ले करवानी है। तो उसके लिए हम दोबारा से इंसर्शन ऑपरेटर्स इस्तेमाल करेंगे और आगे मैं वेरिएबल का नाम लिख दूंगी। अब ये स्टेटमेंट दो हिस्सों में डिवाइडेड है। इसमें ये जो पहला हिस्सा आपके पास बेसिकली ये मैसेज का है और ये वेरिएबल की वैल्यू को डिस्प्ले करवाएगा यहाँ, क्योंकि इसको मैंने इन्वर्टेड कॉमर्स में नहीं लिखा तो ये एज it is आपके स्क्रीन पर जाएगा। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब मैंने इसको टाइप कर लिया। अब इसका नेक्स्ट स्टेप हमारे पास था इसको सेव करना था, तो कंट्रोल एस प्रेस करें आप कीबोर्ड से, तो देखिए आपके पास यहाँ पर save as dialog box open हो गया। आपको यहाँ पे फाइल का नाम लिखना है, जैसे मैं सपोज़ यहाँ पे लिख रही हूँ एवरेज रिजल्ट के नाम से कि मुझे एवरेज रिजल्ट चाहिए। नीचे देखें तो आपके पास C plus plus source file automatic इसकी एक्सटेंशन खुद ब खुद सेव हो जाएगी। ये खुद ब खुद अपने जहाँ पे उसकी वैल्यूज़ होती हैं, आपका फोल्डर जो बना होगा उसमें जाके ये स्टोर कर देगा। तो ये आपकी देखें आपकी जो फाइल है ये सेव हो चुकी है और यहाँ पे आप उसका नाम भी डिस्प्ले हो रहा है। ठीक है, अब आपने इसको करना है कंपाइल। कंपाइल करने के लिए हमारे पास ये देखिए ऊपर ये ऑप्शन आपके पास ये आइकन मौजूद है, आप इसे क्लिक करते हैं या आप कीबोर्ड से एफ नाइन भी प्रेस कर सकते हैं। तो मैं इसको यहाँ से प्रेस करूँगी तो आपका कंपाइलर बेसिकली कंपाइलेशन स्टार्ट कर चुका है। उसने एक एक करके सारी स्टेटमेंट्स को जब कंपाइल किया, ट्रांसलेट किया और देखें यहाँ पे नंबर ऑफ एरर ज़ीरो है, वार्निंग ज़ीरो, मीन्स आपके प्रोग्राम में किसी किस्म की कोई मिस्टेक नहीं है। अब अगला स्टेप हमारे पास इसको एग्जीक्यूट करने का, मीन्स जो ट्रांसलेट हमने कर ली है फाइल को उसको हमने रन करना है, एग्जीक्यूट करवाना है कंप्यूटर से। तो उसके लिए देखें ये आपके पास ये आइकन बना हुआ है रन का, या एफ टेन भी आप प्रेस कर सकते हैं। तो जैसे आप प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक अपनी एग्जीक्यूशन की तरफ चला जाएगा। अच्छा, अब एग्जीक्यूशन में जब जाएगा तो ये आपके पास कंसोल आपको सामने नज़र आ रही है स्क्रीन। अब यहाँ पर आपकी वो पहली जो स्टेटमेंट थी जो हमने मैसेज दिया था enter marks of first subject, अगर आपको याद हो हमने यहाँ लिखा था, ये देखिए enter marks of first subject ये आपको नज़र आ रहा है। और ये जो मैंने सीन के आगे मार्क्स लिखा है वेरिएबल का नाम, एक्चुअली इस स्टेटमेंट की वजह से यहाँ पे ये पॉइंटर आपका ब्लिंक कर रहा है और वेट कर रहा है कि आप कोई ना कोई डाटा इनपुट करवाएं। अब देखिए मैं मार्क्स दे देती हूँ, सपोज मैंने दिए सिक्सटी टू, then आप एंटर प्रेस करें। अब सेकंड आपकी स्टेटमेंट आ गई, सेकंड स्टेटमेंट यानी ये जो सेकंड स्टेटमेंट थी आपकी कि enter marks of second subject, अब ये सामने आ जाएगी और उसी तरह से ये इंतज़ार कर रहा है यूज़र से कि आप इसमें कोई डाटा इनपुट करें। अब देखें जैसे जैसे आप कीबोर्ड से एंटर करते जाएंगे ऑब्वियसली आपका जो भी वैल्यू है, जो रिज़ल्ट है वो स्क्रीन पर जैसे जैसे आप एंटर कर रहे हैं वो आपकी स्क्रीन पे भी नज़र आएगा और आपके कंप्यूटर में भी, यानी आपके प्रोग्राम के वेरिएबल में भी वो एंटर होता जाएगा। अब वैल्यू लिखने के बाद आपने हमेशा एंटर की प्रेस करनी है तो नेक्स्ट स्टेप पे जाएगा। अब देखें थर्ड स्टेटमेंट आ जाएगी, enter marks of third subject, same आप उसी तरह से देंगे। सपोज यहाँ पे मैंने दे दिया है सिक्सटी फोर। अब आपके पास तीनों सब्जेक्ट्स के मार्क्स चले गए हैं, हमने तीनों सब्जेक्ट के मार्क्स ले लिए। अब अगला स्टेप क्या था, वो एवरेज कैलकुलेट करता है और फिर डिस्प्ले करता है। अब जैसे आप एंटर की प्रेस करेंगे तो देखिए उसने एवरेज कैलकुलेट करके आपको रिजल्ट दे दिया। The average of marks, ये हमारा वो मैसेज है, is equal to, और आगे जो आपके वेरिएबल का नाम था उसकी जगह आपकी वैल्यू आ गई एवरेज में। तो बहुत क्लियरली देखें आपकी कंसोल पे आपके प्रोग्राम ने एग्जीक्यूशन और रन होने के बाद आपको रिजल्ट शो करवा दिया। होपफुली आपको समझ आ गया होगा। इसके बाद इसको क्लोज़ कर देंगे, ठीक है। और हम दोबारा जो है इसको मज़ीद बना के देख लेते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम्स में कि हमें अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो ये आपका पहला प्रोग्राम था और इस प्रोग्राम में आपने बेसिकली चार वेरिएबल्स का इस्तेमाल किया है और उन वेरिएबल्स की डाटा टाइप आपके पास इंटीजर थी। वेरिएबल्स के नाम कैसे रखे जाते हैं ये जस्ट आपको एग्जांपल मैंने दी कि आप वेरिएबल्स के नाम किस तरह से बनाते हैं और साथ ही साथ सी इन और सी आउट का इस्तेमाल कैसे किया जाता है वो हमने आज इसमें दोबारा एक दफ़ा रिवाइज़ कर लिया। हाँ जी, नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसमें प्रोग्राम हमने बना लिया। अगला हमारे पास टॉपिक है कॉन्स्टेंट्स का। कॉन्स्टेंट्स बेसिकली क्या होते हैं, हमने अभी देखा वेरिएबल्स के बारे में। वेरिएबल्स बेसिकली जो चीज़ चेंज हो सकती है, यानी ऐसी मेमोरी लोकेशन जिसमें डाटा जो आपका स्टोर होता है वो फिक्स नहीं होता, वो चेंज हो सकता है। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मुझे ऐसी मेमोरी स्पेस या लोकेशन चाहिए जिसमें जो मैं डाटा स्टोर करूँ वो फिक्स रहे, वो चेंज ना हो, तो हम उसको कांस्टेंट कहते हैं। तो जो क्वांटिटी आपकी चेंज नहीं होती वो आपकी कॉन्स्टेंट्स कहलाते हैं। और कांस्टेंट बेसिकली टू टाइप्स के होते हैं, एक आपके पास लिटरल कॉन्स्टेंट्स होते हैं और एक आपके पास सिंबॉलिक कॉन्स्टेंट्स होते हैं। ये दो तरह के आपके पास कॉन्स्टेंट्स हैं। हाँ जी, लिटरल कॉन्स्टेंट्स बेसिकली जो ओपन होते हैं, यानी आपको ओपनली नज़र आते हैं। जैसे देखें ट्वेंटी लिखा हुआ है अगर किसी भी स्टेटमेंट में, तो ये आप इजीली देख सकते हैं कि ट्वेंटी मीन्स ट्वेंटी ही होगा, ट्वेंटी वन या नाइनटीन नहीं होगा। तो इसे हम कहते हैं इंटीजर कांस्टेंट या इंटीजर लिटरल कांस्टेंट। इसी तरह से ये पॉइंट्स में जो वैल्यू दी है इसे हम कहते हैं फ्लोटिंग कांस्टेंट या फ्लोटिंग लिटरल कांस्टेंट। और ये जो आपके पास ए सिंगल दिया है वो आपके पास करेक्टर कांस्टेंट या लिटरल करेक्टर कांस्टेंट होगा। इसी तरह से आपके पास ये नेम लिखा है, इसमें काफ़ी सारे लेटर्स और स्पेस है, तो ये आपके पास स्ट्रिंग कांस्टेंट या स्ट्रिंग लिटरल कांस्टेंट है। तो बेसिकली जो आपको वैल्यूज़ ओपनली नज़र आती हैं आपके प्रोग्राम में वो आपके लिटरल कांस्टेंट्स कहलाते हैं। हाँ जी, सिंबॉलिक कांस्टेंट आपके पास कौन से होते हैं? अगर आप कांस्टेंट वैल्यूज़ को कोई ना कोई नाम दे दें, जैसे हम वेरिएबल को नाम दे रहे थे, तो एक्चुअली अब आप यूँ समझ लें कि एक तरह से वेरिएबल क्रिएट किया लेकिन फ़ौरन से आपने रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि इसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, तो अब वो वेरिएबल नहीं कहलाएगा, वो आपका सिंबॉलिक कांस्टेंट कहलाएगा कि नाम भी वैसे ही होगा, वैल्यू भी उसी तरह से स्टोर होगी, लेकिन वो वैल्यू फिक्स होगी, वो चेंज नहीं होगी। और ऑब्वियसली जैसे ही आप वेरिएबल बनाते थे तो आप उसको स्टार्ट में ब्लैंक छोड़ देते हैं, खाली होता है, बाद में वैल्यू आप स्टोर कर सकते हैं उसमें। लेकिन यहाँ पे ये होगा कि जैसे आप इस सिंबॉलिक कांस्टेंट को क्रिएट करेंगे तो आपको उसको साथ ही वैल्यू भी स्टोर करवानी है। अच्छा, इसको बनाने के हमारे पास दो प्रोसीजर्स हैं। एक है हमारे पास कॉन्स्ट क्वालिफायर, ये हम कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं इसको बनाने के लिए, और दूसरा हमारे पास है डिफाइन डायरेक्टिव। इन दोनों को हम इस्तेमाल करते हैं इसको क्रिएट करने के लिए। हम बारी बारी इन दोनों को देखेंगे अभी।
हाँ जी, सबसे पहले हम प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें हमने कॉन्स्ट क्वालिफायर इस्तेमाल करना है। हम एक कांस्टेंट बनाएंगे और फिर देखेंगे कांस्टेंट कैसे इस्तेमाल किया जाता है। तो जो हम प्रोग्राम बनाने जा रहे हैं बेसिकली आप यूँ समझ लें कि हम किसी भी जो आपका स्टोर होता है उस यूटिलिटी स्टोर या कोई भी डिपार्टमेंट स्टोर है आपका, वहाँ पे जब आपकी कोई भी जो है वो आपका बिल जो है वो कैलकुलेट होता है, कंप्यूटराइज बिल आप बनाते हैं, तो बेसिकली उसमें आप क्या देते हैं, आपकी जो प्रोडक्ट होती है वो कितनी आपने प्रोडक्ट परचेज़ की उसकी आपकी क्वांटिटी आप बताते हैं, जबकि प्राइस उसकी पहले से उसमें डिसाइडेड यानी फ़िक्स होती है। तो हमने अब यहाँ पे फ़िक्स प्राइस इस्तेमाल करनी है तो हमें वेरिएबल नहीं चाहिए, हमें यहाँ पे कांस्टेंट चाहिए। और कांस्टेंट के लिए मैं जो वे इस्तेमाल करी वो कॉन्स्ट क्वालिफायर की मदद से इसको क्रिएट करूँगी। तो हम इसको अभी देख लेते हैं प्रोग्राम के अंदर। जी नेक्स्ट बना लेते हैं प्रोग्राम अपना। दोबारा से देखिए कंट्रोल एन किया मैंने और फिर से हम जो है वो प्रोग्राम अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं। सेम उसी तरह से हैश इंक्लूड और आईओ स्ट्रीम, आईओ स्ट्रीम आपकी हेडर फाइल थी जिसकी मदद से आप बहुत सारे फंक्शंस इस्तेमाल करते हैं अपने प्रोग्राम में। और यूजिंग नेम स्पेस आप सिर्फ इसको इतना याद रखें कि ये आपके आपकी मेमोरी में जितने भी आप वेरिएबल्स बनाएंगे, जो लोकेशन इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए आपको जो है वो अलाउ करती है कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं मेमोरी की स्पेस को और अपनी मर्ज़ी से नाम देके उसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम इंट मेन फंक्शन इस्तेमाल करने जा रहे हैं जिससे आप कंपाइलर को बताएंगे कि स्टार्टिंग पॉइंट उसका क्या है। हाँ जी, अब इसमें अगर आप देखें तो हम जो बिल कैलकुलेट करेंगे उसमें सिर्फ हमें दो चीज़ें बेसिकली चाहिए। एक तो हमें जो है इसकी प्राइस चाहिए, जैसे मैं इंट प्राइस दे देती हूँ, वेरिएबल मैंने बनाया, और क्योंकि प्राइस को मैं फ़िक्स बनाना चाह रही हूँ तो देखिए मैंने इसमें सपोज़ जो है प्राइस दे दी 150 की आपकी प्रोडक्ट है उसकी प्राइस 150 और मैं चाहती हूँ ये कांस्टेंट हो जाए, तो इसको मैं इसके स्टार्ट में वर्ड दे दूँगी कॉन्स्ट कीवर्ड। तो ये अब आपकी जो प्राइस है ये वेरिएबल नहीं रहेगा, ये बल्कि आपका जो है एक कांस्टेंट बन जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हम बना लेते हैं इंट क्वांटिटी। क्वांटिटी के नाम से क्वांटिटी का देखें मैंने वर्ड शॉर्ट दिया है, ज़रूरी नहीं कि आप इसको मैक्सिमम लेटर्स को बनाएं, आप नेम शॉर्ट भी लिख सकते हैं। और उसके बाद आपके पास आ जाएगा एक बिल वेरिएबल। ऑब्वियसली प्राइस आपके पास मौजूद है, क्वांटिटी भी आपको स्टोर करवानी है और बिल भी आपने कैलकुलेट करवाना है, तो जितनी चीज़ें आपने स्टोर कैलकुलेट करवानी है उतने वेरिएबल्स आप इसमें इस्तेमाल करेंगे। अच्छा जी, अब इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ये कि यूज़र ने कितनी क्वांटिटी जो है वो परचेज़ की है, तो हमने यूज़र से लेनी है। तो ऑब्वियसली यूज़र से लेने के लिए मैं सी आउट में पहले मैसेज डिस्प्ले करवाऊंगी और हम उस मैसेज में क्या देंगे कि एंटर करे वो अपनी क्वांटिटी, ये कितनी क्वांटिटी उसने ली है। तो हम यहाँ दे देते हैं एंटर द क्वांटिटी. यहाँ पे आप चाहें तो पूरे स्पेलिंग्स भी लिख देते हैं। आपका मैसेज फिर वही बात जैसा मर्जी चाहे आप इसमें डिस्प्ले करवा सकते हैं। Enter enter the quantity of product. उसके बाद हमारे पास आ जाएगा, जैसे वो क्वांटिटी एंटर करेगा तो क्वांटिटी आपके क्वांटिटी वेरिएबल में स्टोर हो जाएगी। स्पेलिंग्स आपने ख्याल रखना है। अच्छा, अब क्वांटिटी भी आ गई, प्राइस हमारे पास पहले से फिक्स मौजूद थी। अब हमने क्या करना है, अब हमने बिल कैलकुलेट करना है। तो बिल एक्चुअली कैसे कैलकुलेट होता है आपके पास, आप प्राइस को मल्टीप्लाई करते हैं क्वांटिटी से तो आपका बिल जो है वो कैलकुलेट हो जाता है। अब बिल कैलकुलेट हो गया तो उसको हमें डिस्प्ले भी करवाना है। तो देखिए यहाँ पे हम दे देंगे द टोटल बिल, is equal to, और उसी तरह से फिर हम बिल जो वेरिएबल है वो यहाँ पे लास्ट में दे देंगे ताकि उसकी वैल्यू आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाए। कोशिश करनी है स्पेलिंग्स का ख्याल रखना है आपने ताकि किसी किस्म की मिस्टेक सामने ना आए। अच्छा जी, अब अगला प्रोसीजर या स्टेप हमारा क्या था, आपने सेव करना है, कंट्रोल एस करेंगे, आप फाइल को सेव करते हैं। सपोज़ यहाँ पे मैं बना देती हूँ इसको बिल रिपोर्ट के नाम से, आप चाहें तो जो मर्जी इसमें नाम रख सकते हैं। सेव कर देंगे इसको, उसके बाद इसको आप कंपाइल करेंगे। हाँ जी, कंपाइल करेंगे। देखें यहाँ पे आपके पास किसी किस्म के एरर्स या आपके पास जो है वो वार्निंग्स नहीं आई। उसके बाद इसको आप रन करेंगे। जैसे आप रन करेंगे तो ऑटोमेटिक जो है वो स्क्रीन पे डिस्प्ले करना शुरू कर देगा कि आपके पास जो है वो कंसोल सामने आ जाएगी, जिसमें देखिए उसने दिया enter the quantity of product की आपके कस्टमर ने कितनी क्वांटिटी परचेज़ की। फॉर एग्जांपल आपका जो कस्टमर उसने जो प्रोडक्ट है वो उसकी टू क्वांटिटीज़ यानी टू यूनिट्स उसने परचेज़ किए हैं। आपने टू एंटर कर दिया तो ये टू बेसिकली आपका कहाँ जा रहा है, ये टू आपका यहाँ पर इस क्वांटिटी वाले वेरिएबल में यहाँ से स्टोर हो रहा है। यानी ये मैसेज था, ये आपका देखें ये मैसेज नज़र आ रहा है यहाँ पर, और ये क्वांटिटी की मदद से यहाँ टू जो है इसमें एंटर हो जाएगा। उसके बाद वो बिल कैलकुलेट करके आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले कराएगा जैसे आपने मैसेज दिया। देखिए मैं जैसे एंटर की प्रेस करूँगी, उसने देखिए वन फिफ्टी आपके पास प्राइस ही फिक्स थी, उसने उसके साथ टू के साथ मल्टीप्लाई करके आपको टोटल बिल थ्री हंड्रेड दे दिया। तो आपके पास जो है ना वो इसका प्रोग्राम जो है इजीली क्रिएट हो गया। आप इसे बार बार चेंज करके वैल्यूज़ दे के भी देख सकते हैं कि आपका प्रोग्राम कैसा जो है वो रिजल्ट देता है। तो होपफुली आपको ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे। हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है, जो नेक्स्ट हमारे पास था इसका जो टाइप थी, एक हमारे पास कॉन्स्ट क्वालिफायर था यानी कीवर्ड था, और नेक्स्ट हमारे पास जो है वो हमारे पास आ जाएगा इसमें डिफाइन डायरेक्टिव इस्तेमाल करके। सेम यही प्रोग्राम मैं बनाऊंगी, लेकिन उसमें मैं कॉन्स्ट कीवर्ड का इस्तेमाल नहीं करूंगी, मैं डिफाइन डायरेक्टिव का इस्तेमाल करते हुए इसको क्रिएट करूंगी। तो मैं इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करने जा रही हूँ। अच्छा, इसमें आपने कॉन्स्ट जो है वो इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि इसमें आप क्या करेंगे, डिफाइन का इस्तेमाल करेंगे। तो इसलिए ये मैंने स्टेटमेंट इसमें से निकाल दिया। और जो डिफाइन है बेसिकली वो आप मेन से पहले इसको बनाते हैं, और जो मेन से पहले बनाते हैं तो हैश, उसके बाद डिफाइन, फिर आप स्पेस देते हैं, प्राइस लिखेंगे, फिर स्पेस देंगे और फिर उसके बाद 150 आप सेम इस तरह से देंगे। इसमें छोटा सा फ़र्क है, जो डिफाइन आपके पास कीवर्ड है ये हमेशा आपके मेन से बाहर काम करता है, और इसका काम भी यही होता है कि आप एक चीज़ डिफाइन करने जा रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं, और सामने आप उसका नेम देख लेते हैं वेरिएबल का, तो समझ आ जाती है आपको एक वेरिएबल बनाना है। और जैसे उसमें वैल्यू स्टोर करवाते हैं तो उसको ये अब अंदाज़ा हो जाता है कि ये वेरिएबल नहीं है बल्कि कांस्टेंट टाइप जो है ना वो आपके पास ये जो है वो वैल्यू इसमें स्टोर हो जाएगी। तो ये आप उसको इससे बाहर बनाते हैं मेन से, और इसमें आपको is equal to लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सेमी कॉलन आपको देने की ज़रूरत नहीं रहती, आप इजीली इसे क्रिएट कर सकते हैं। अब सेम यही आपकी प्राइस इसमें इस्तेमाल हो रही है, लेकिन ये यहाँ पर आपके डिफाइन कीवर्ड से क्रिएट की गई है। हाँ, जिसको दोबारा सेव करते हैं, आप जब भी चेंज करें प्रोग्राम को आप उसको लाजमी सेव करें, फिर उसको दोबारा से कंपाइल करें, क्योंकि आपने उसको चेंज किया है तो ऑब्वियसली उसकी ट्रांसलेशन या उसकी जो कन्वर्जन है वो भी ऑब्वियसली डिफरेंट आएगी, उसकी स्टेटमेंट्स भी चेंज होंगी। अच्छा, अब इसको अगर आप देखें इसमें फिर कोई एरर नहीं हमें नज़र आ रहा, और आपने कोशिश करनी है स्टूडेंट्स के इसमें सारे लेटर्स आपके स्मॉल ही इस्तेमाल होते हैं तो आपने स्मॉल में इस्तेमाल करने हैं। हाँ जी, अब इसको रन करेंगे हम सेम उसी तरह से जैसे पहले हमने इसको रन किया था, और अगर आप इसमें देखें तो दोबारा से आपके पास उसी तरह से मैसेज आ गया है। वो फिर आपसे कह रहा है कि आप एंटर करें जितनी आपने प्रोडक्ट परचेज़ किया। अब अगर सपोज मैं थ्री दे रही हूँ और जैसे मैं एंटर की प्रेस करूँगी तो देखिए उसने वन फिफ्टी को इस्तेमाल करते हुए आपको बिल आपका कैलकुलेट करके दे दिया है। तो ये हमने एक मिनी छोटा सा आपका जो प्रोजेक्ट वो क्रिएट कर लिया है, जो कि आप किसी भी स्टोर पे यूज़ कर सकते हैं कि आपके पास एक कोई एक चीज़ आप सेल आउट कर रहे हैं और ज़ाहिर सी बात है एक चीज़ है तो उसकी फ़िक्स प्राइस होगी और आप क्वांटिटी बस एंटर करेंगे तो आपका जो कंप्यूटराइज बिल है वो इसमें रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। गो कि अभी हमने बहुत कुछ सीखना है, लेकिन एक बेसिक आप जो स्ट्रक्चर इसका सीख चुके हैं, होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा। हाँ जी स्टूडेंट्स के साथ ही आज का लेक्चर वाइंड अप करते हैं। होपफुली आज के लेक्चर में आपको काफ़ी हद तक जो प्रॉब्लम्स थी, जो इश्यूज थे वो क्लियर हो गए होंगे, और अगर फिर भी आपने कोई चीज़ पूछनी हो तो आप फ्रीली डिस्कस कर सकते हैं, और इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में मज़ीद इसको आगे डिटेल के साथ कंटिन्यू करेंगे। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।